हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप? ठंड बहुत ज़्यादा पड़ रही है, आप लोगों को बहुत ही सेफ्टी के साथ रहना है, लेकिन पढ़ाई करते रहना है। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं क्लास सेवेंथ की अभ्यास कार्य पुस्तिका और आगे बढ़ते हैं इकाई एटीन के लिए स्थिर विद्युत लेसन। आज स्थिर विद्युत लेसन हम लोग पढ़ेंगे। चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं। जब कुछ वस्तुओं को आपस में रगड़ा जाता है तो उनमें अन्य हल्की वस्तुओं को आकर्षित करने का गुण आ जाता है। इसी गुण को वस्तु का आवेशित होना कहते हैं। प्लास्टिक के स्केल अथवा कंघे को जब हम सूखे बालों पर रगड़ कर कागज़ के टुकड़ों के पास ले जाते हैं तो कागज़ के टुकड़े स्केल अथवा कंघे की ओर आकर्षित होते हैं। ये स्केल में एक विशेष गुण के कारण होता है जिसको हम वस्तु को आवेशित होना कहते हैं। बच्चों इसको हम लोग करके भी देख लेते हैं क्या ऐसा वास्तव में होता है। यदि कागज़ के कुछ टुकड़े हैं, अब ये कंघा है और इस कंघे को हम यहाँ अपने बालों में खूब रगड़ लेते हैं। फिर देखते हैं कि कागज़ के टुकड़े वास्तव में चिपकते हैं कि नहीं चिपकते हैं, यानी ये आवेशित होते हैं कि नहीं होते हैं। इस गुण को देखिए यहाँ पर, ये देखिए थोड़ा और कर लेते हैं, फिर देखते हैं कि क्या प्रभाव पड़ता है। ये देखिए हमने कर लिया और ये देखिए कागज़ के टुकड़े ये देखिए उठने लगे हैं और ये देखिए इसमें चिपक भी गए हैं इस तरीके से, ये देखिए, है ना। तो इसका मतलब क्या हुआ, आवेशन की क्रिया हुई, आवेशित हो गए। हम इसको स्केल पर भी करके देख सकते हैं, भी हमने कंघे पर किया है, इसे बताया गया स्केल पर भी, तो हम स्केल पर इसको देख लेते हैं। पहले स्केल को हम रगड़ लेते हैं उलन कपड़े से या अपने सर के बालों से, बाल सूखे होना चाहिए। फिर हम देखते हैं कि ये कागज़ के टुकड़े जो स्केल में चिपकते हैं या नहीं चिपकते। ये देखिए, ये देखिए कागज़ के टुकड़े उठ रहे हैं, ये देखिए उठ रहे हैं, ये देखिए, जिसका मतलब ये आवेशन की क्रिया हुई। तो बढ़ते हैं अब अगले प्रश्न की ओर। देखिए आगे क्या प्रश्न कहता है, आओ करके सीखें। दो फूले हुए गुब्बारे लेंगे, फिर एक गुब्बारे को ऊन से बने कंबल से रगड़ेंगे तथा एक को बिना रगड़े ही छोड़ देंगे। क्या होगा यदि हम गुब्बारा एक के पास कागज़ के छोटे छोटे टुकड़े ले आएंगे। ये हमारा जो बैलून है इसमें इसको हमने रगड़ा नहीं है, केवल ये बैलून है और कागज़ के हम छोटे छोटे टुकड़े जब रखते हैं पास में, इस तरीके से टुकड़े थोड़ा छोटे कर लेते हैं क्योंकि ताकि सही से प्रयोग हो सके। ये टुकड़े हैं, बैलून को लाते हैं तो देखिए जब बैलून को हम लाए तो ये इससे चिपक नहीं रहे हैं। कि चिपक रहे हैं, देखो बच्चों दिख रहा होगा आपको, इससे ये देखिए चिपक नहीं रहे हैं। तो पूछा गया है क्या होगा यदि हम गुब्बारे के पास छोटे छोटे टुकड़ेंगे तो कागज़ के टुकड़े बैलून से नहीं चिपकेंगे। अब दूसरे केस में क्या देखते हैं, क्या होगा यदि हम गुब्बारे के पास कागज़ के छोटे छोटे टुकड़े लाएंगे, क्योंकि जो हमारा बैलून है उसको हम इसमें यहाँ पर दिखाया गया बी वाले में हम उसको रगड़ेंगे, हम उसको एक गुब्बारे को ऊने कम से कंबल से रगड़ेंगे। यहाँ पर ये हम अपने बालों से ही रगड़ रहे हैं।
और देखते हैं कि कागज़ के टुकड़े उठते हैं कि नहीं उठते हैं, यानी गुब्बारे से चिपकते हैं कि नहीं चिपकते हैं। ये देखिए, आप साफ देख रहे होंगे कि ये बैलून से ये देखिए चिपक गए हैं, है ना। साफ दिख रहा है इसमें आपको कि बैलून से चिपक गए हैं। तो हमारा आंसर क्या होगा? कागज़ के टुकड़े गुब्बारे से चिपक जाएंगे। अब ये दोनों गुब्बारे ए और बी को आपस में रगड़ कर एक साथ रखें तब क्या होगा? दोनों के मध्य प्रतिकर्षण होगा या आकर्षण होगा। अब जब दोनों बैलून हम पास पास रखते हैं, दोनों बैलूनों को, क्योंकि दोनों पर ये देखिए दो बैलून है, पास पास हम अगर इन दोनों बैलूनों को रख लेंगे तो क्या होगा, ये दो इन पर जो है आपस में, क्योंकि दोनों पर समान आवेश होगा तो यानी प्रतिकर्षण होगा। दोनों पे अगर है तो प्रतिकर्षण होता है। जब समान आवेश होता है तो प्रतिकर्षण होता है, यानी दूर दूर हटते हैं, और जब विपरीत आवेश होता है तो आकर्षण होता है। तो दोनों बैलूनों को अगर हम रगड़ देंगे तो दोनों ही आवेशित हो जाएंगे, यानी कि प्रतिकर्षण की क्रिया यहाँ पर होगी। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। ये सब करके देखना है बच्चों, आप लोग भी खूब करिएगा तो आपको मज़ा भी आएगा और आपको समझ में भी आएगा। आओ करके सीखें। दो गुब्बारे ए और बी ले, उनमें हवा भर लें। गुब्बारे ए को गुब्बारे बी के पास ले जाने पर सही परिणाम क्या होगा? गुब्बारे आकर्षित होंगे, गुब्बारे प्रतिकर्षित होंगे, गुब्बारे ना तो आकर्षित होंगे ना प्रतिकर्षित होंगे। अब ये हमारे पास दो ये बैलून है फूले हुए, इनको हमने कुछ भी नहीं किया, ऐसे फुला लिया है, हम मुँह से गांठ लगाकर बांध दिया है। तो देखिए इनमें कुछ नहीं हो रहा है, ना ये प्रतिकर्षित हो रहे हैं ना आकर्षित हो रहे हैं, इनमें सामान्य स्थिति में। तो इसका आंसर ये हो जाएगा, गुब्बारे ना तो आकर्षित होंगे और ना ही प्रतिकर्षित होंगे। आकर्षित कब होते हैं? जब विपरीत आवेश होता है, और प्रतिकर्षित कब होते हैं? जब समान आवेश होता है। अगला क्वेश्चन क्या है? यदि गुब्बारे ए तथा बी को ले उनमें हवा भरकर केवल एक गुब्बारे को ऊनी कपड़े से रगड़े, दूसरे गुब्बारे के पास ले जाए तो क्या होगा? सही विकल्प चुनिए। अब इसमें दो ये बैलून है, हम एक बैलून को क्या करते हैं, हम रगड़ लेते हैं, फिर देखते हैं इसमें क्या होता है। बैलून को हम ऊनी कपड़े से नहीं, मैं अभी वालों से ही इसको रगड़ रही हूँ और देखते हैं आकर्षित होंगे या प्रतिकर्षित होंगे, कौन सी क्रिया इसमें होगी। ये बैलून हमारा रखा हुआ है दूसरा, अब हम लेके आ रहे हैं, देखिए बैलून प्रति आकर्षित हो रहा है, यानी क्योंकि इस पर तो आवेश आ गया है, इसको हमने रगड़ा था, और ये बैलून जो है प्रतिकर्षित हो रहा है, यानी सॉरी आकर्षित हो रहा है। एक बार फिर से करके देख लेते हैं बैलून को। ये एक बैलून हमारा रखा हुआ है टेबल पे और दूसरे को हम जो है बालों से रगड़ रहे हैं, आवेशित कर रहे हैं इसको। अब हम लेकर जाते तो क्या होगा, ये देखिए, ये देखिए क्या हो रहा है, बैलून आकर्षित हो रहा है, यानी विपरीत आवेश हो गया। एक तो अनावेशित ही था, उस पर कोई आवेश ही नहीं था, और दूसरे को जब हमने रगड़ा तो उस पर आवेश उत्पन्न हो गया और वो पहले वाले को आकर्षित कर रहा है, यानी गुब्बारे क्या होंगे, आकर्षित होंगे।
गुब्बारे प्रतिकर्षित होंगे नहीं, क्योंकि दूसरा वाला जो बैलून था उसको हमने रगड़ा ही नहीं उलन में, तो उस पर कोई आवेश नहीं आया। गुब्बारे ना तो आकर्षित होंगे ना प्रतिकर्षित होंगे। ऐसी स्थिति भी होती जब हम दोनों ही बैलूनों को ना रगड़ते उलन कपड़े से। तो इसका ऑप्शन ए वाला सही होगा कि गुब्बारे आकर्षित होंगे, क्योंकि हमने जब दोनों गुब्बारे ए और बी में से एक में को उलन कपड़े के पास ले जाकर रगड़ा है उसको, तो दूसरे के पास ले गए हैं तो क्या होगा, आकर्षित होंगे। हमारा अगला प्रश्न है, दो गुब्बारे ए बी लीजिए, उसमें हवा भरकर दोनों गुब्बारों को उन्हीं कपड़े से रगड़कर पास मिलाएं, ऐसा करने पर क्या होगा। अब दोनों गुब्बारे को अगर हम आवेशित कर लें तब क्या होता है, देखिए बैलून पास में आते हैं या बैलून थोड़ा सा हटते हैं। तो हम क्या करेंगे, हमारे पास ये दोनों दो बैलून है, देखिए इन दोनों बैलूनों को हम क्या करेंगे, बालों पर रगड़ेंगे दोनों तरफ से। देखिए क्या होता है इनमें, दोनों रगड़ लेंगे यानी कि दोनों पर आवेश आ जाएगा, और उस आवेश के आने पर क्या होगा, बैलून पास में आएंगे या दूर हटेंगे यानी कि प्रतिकर्षित होंगे, क्या होगा ये हम करके यहाँ पर खुद देखेंगे स्वयं से, ताकि अच्छे से समझ में भी आ जाए। ये देखिए हम ले लाए हैं बैलून एक दूसरे के पास बिल्कुल नहीं आ रहे हैं, और देखिए ये दूर हट रहे हैं बैलून। ये देखिए, कहने का मतलब ये है कि जब दोनों पर आवेश हो जाता है तो ना तो वो क्या गुब्बारे प्रतिकर्षित होंगे, दूर दूर बने, क्योंकि समान आवेश दोनों पर आ जाता है। आगे देखिए बहुत ही मज़ेदार प्रयोग आने वाला है। यहाँ पर देखिए बच्चों, विद्युत के सुचालक व कुचालक को पहचानना है मुझे, आओ करके सीखें। ये देखिए आवश्यक सामग्री, टार्च, रेडियो में लगने वाला सेल, विद्युत तार, टार्च का बल्ब, रबड़ बैंड। चित्र के अनुसार सेल के सिरों को विद्युत तार और बल्ब के अनुसार जोड़ लेते हैं। जब किसी विद्युत चालक को सिरे ए तथा बी से जोड़ते हैं तो बल्ब प्रकाशित हो जाता है, और किसी विद्युत रोधी कुचालक को सिरे ए बी से जोड़ते हैं तो प्रकाशित नहीं होता। निम्नलिखित वस्तुओं को ए और बी में जोड़कर विद्युत चालक और चालक की पहचान कीजिए। देखिए यहाँ पर हमने बनाया है इस प्रयोग को इस तरीके से। देखिए ये है, यहाँ पर ये सेल लगाया है हमने, ये ये सेल है और ये हमारा बल्ब है। अब हमने क्या करा है, इसमें से अगर हम इसको छुआते हैं, देखिए लगाते हैं तो क्या होता है, हमारा बल्ब प्रकाशित हो जाना चाहिए। देखते हैं कि जलता है कि नहीं जलता है। ये देखिए बल्ब जलने लगा, आपको दिख रहा होगा बल्ब ये जल रहा है, है ना, देख लिया आपने बच्चों। अब हम यहाँ पर क्या करते हैं, अगर ये हमारे पास ये स्केल है, इसका एक सिरा तो हम सेल से ही जोड़ते हैं और दूसरा सिरा हम स्केल से जोड़ के देखते हैं, तब देखते हैं कि ये जो बल्ब है वो प्रकाशित हो रहा है कि नहीं हो रहा है, जल रहा है कि नहीं जल रहा है। <coughs> ये देखिए इस तरीके से प्लास्टिक पे लगाते हैं तो क्या हो रहा है, जल रहा है, ये बल्ब प्रकाशित नहीं हो रहा, बल्ब नहीं जल रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ, प्लास्टिक जो होता है वो कुचालक है, यानी नहीं जल रहा है बल्ब। इसी तरीके से हम कोई गीली लकड़ी लगा सकते हैं, लोहे की कील लगा कर देख सकते हैं, अगर बल्ब जलता है लोहे की कील लगाते तो भी बल्ब प्रकाशित होने लगता है। तो इसका मतलब लोहा क्या चीज़ है, वो भी सुचालक है। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि जिन वस्तुओं में को लगाने से लाइट जल रही है, वो सारी सुचालक वस्तुएँ जिनको लगाने से बल्ब प्रकाशित नहीं हो रहा, वो कुचालक है। जैसे प्लास्टिक का, मैंने अभी प्लास्टिक का स्केल लगाया था तो वो कुचालक है, और गीली लकड़ी हो, गीली चुकी होगी तो उसमें भी करंट पास होगा तो वो सुचालक हो जाएगी। लोहे का तार सुचालक होगा, पत्थर का टुकड़ा कुचालक होगा, पेंसिल की लीड है, कांच का टुकड़ा है, पेंसिल की लीड सुचालक है और ये कुचालक है। इस युक्ति के द्वारा बच्चों आप कोई भी चीज़ को लगाकर देख सकते हैं कि हाँ ये सुचालक है या यह कुचालक है। आराम से आप अच्छे से इसको पहचान सकते हो और इसमें करंट भी नहीं लगता है इस वाले बैट लगाने में सेल में, और आराम से आप इसको करके पहचान सकते हो और कभी नहीं भूलोगे अगर खुद भी करके देख लोगे। बढ़ते अपने अगले प्रश्न की ओर। यहाँ पर देखिए, निम्नलिखित पैराग्राफ में उचित शब्दों को खाली स्थानों पर भरिए। आवेशित, विपरीत, समान, स्थिर, विद्युत प्रेरण और आवेश, इनको भरना है यहाँ पर। जब किसी चालक के पास कोई वस्तु लाई जाती है, यानी कोई आवेशित वस्तु लाई जाती है, तो वो चालक भी आवेशित हो जाता है। जैसे कि अभी हम लोगों ने देखा था कि कागज़ के टुकड़े के पास स्केल हम लोग लेकर गए थे तो वो भी आवेशित हो गए थे। विपरीत आवेश तथा दूर पर स्थित समान आवेश उत्पन्न होता है। जब ये दोनों प्रकार के आवेश चालक के सिरों पर तभी रख, तक रहते हैं जब तक कि आवेशित वस्तु चालक के पास रहती है। इस प्रकार से चालक के आवेशित होने की क्रिया को स्थिर विद्युत प्रेरण कहते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, साधारण विद्युतदर्शी का नामांकित चित्र बनाइए। यहाँ पर देखिए ये चित्र बना हुआ है, ये साधारण विद्युतदर्शी का चित्र है। इसमें देखिए एक धातु की छड़ लगी होती है। धातु की छड़ नीचे तांबा, पीतल व स्वर्ण की बारीक पन्नी यहाँ पर लगी हुई होती है। इस सारे उपकरण को कांच के जार में, कांच के जार में बंद कर दिया जाता है। ऊपर वृत्ताकार चकती लगी होती है। इसके द्वारा हम जो है पहचान सकते हैं कि किस तरीके से विद्युतदर्शी आवेशित आ, कोई भी आवेशित चीज़ को हम उसको आराम से इस प्रयोग के द्वारा हम पहचान सकते हैं कि जैसे भी कोई आवेशित चीज़ रखी जाती है तो ये पत, जो ये पत्तियाँ होती है फैल जाती हैं। तांबा, पीतल व स्वर्ण की जो पन्नी लगी होती है फैल जाती है। साधारण स्थिति में यानी कि अनावेशित स्थिति में ये समानांतर एक दूसरे के रहती हैं। अगला प्रश्न है, नीचे दी गई सारणी में कुछ वस्तुएँ इस प्रकार से दी गई हैं। यदि पहले लिखी वस्तु से बाद में लिखी वस्तु को रगड़ेंगे तो पहली लिखी वस्तु पर धनावेशित तथा बाद में लिखी वस्तु पर ऋणावेशित होगा। नंबर एक व दो पर लिखी हुई है, कांच की छड़, रेशम, कांच की छड़, ऊन, एबोनाइट, सूखे बाल, कंघी, फर, प्लास्टिक की छड़। अब उपरोक्त सारणी से हमें निम्नलिखित प्रश्नों को हल करना है। पारस्परिक घर्षण में प्रयुक्त वस्तुएँ उत्पन्न आवेश यानी किस पर धनावेशित होगा, ऋणावेशित होगा। ऊपर हमने भी पढ़ा था कि यदि पहली लिखी वस्तु के बाद में लिखी वस्तु रगड़ेंगे तो पहली वाली जो वस्तु होगी वो धनावेशित होगी। सूखे बाल में कंघी करने पर तो सूखे बाल क्या है, धनावेशित हो गए और वो ऋणावेशित कंघी हो गई। रेशम के कपड़े को छड़, कांच की छड़ से रगड़ने पर तो कांच की छड़ क्या हो गई, धनावेशित और वो रेशम का कपड़ा ऋणावेशित। एबोनाइट की को ऊन से रगड़ने पर ऊन क्या हो गई, धनावेशित और एबोनाइट क्या हो गया, ये हमारा ऋणावेश हो गया।
आगे बढ़ते हैं, सही विकल्प को चुनिए। आवेश कितने प्रकार के होते हैं? बच्चों, आवेश जो होते हैं, अभी आप लोगों ने देखा आवेश दो प्रकार के होते हैं, धन आवेश और ऋण आवेश। तो हम यहाँ पे ऑप्शन बी टिक लगाएँगे, दो प्रकार के। तड़ित चालक बनाया जाता है, तड़ित चालक जो होता है वो तांबे से बनाया जाता है बच्चों। विद्युत धारा का मात्रक, विद्युत धारा का मात्रक कूलाम, एम्पियर, वोल्ट, जूल नहीं, एम्पियर होता है। विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है? एम्पियर होता है। तो अगला समान प्रकार प्रकार के आवेशों में क्या होगा? समान प्रकार के आवेशों में प्रतिकर्षण होगा। तो बच्चों ये विकल्प है, लेकिन ये आपके छोटे छोटे से प्रश्न भी हैं कि आवेश कितने प्रकार का होता है। आवेश दो प्रकार का होता है, कौन कौन सा? धनावेश और ऋणावेश। तड़ित चालक किसका बनाया जाता है? तड़ित चालक तांबे से बनाया जाता है। विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है? विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर होता है। समान प्रकार के आवेशों में प्रतिकर्षण होगा, विपरीत प्रकार के आवेशों में आकर्षण होगा। तो चलिए आज का सुविचार अब देख लेते हैं। संभव है सब कुछ, असंभव कुछ भी नहीं। कर हौसले और भी बुलंद, दूर कुछ भी नहीं। यानी आजकल हम बहुत जल्दी हतोत्साहित हो जाते हैं, अरे ये काम अब हमसे नहीं हो पाएगा। तो बच्चों भूल जाइए, संभव है सब कुछ, सब कुछ करना संभव है, कोई भी कार्य ऐसा नहीं जो नहीं कर सकते कि इंसान ही सारे काम करते हैं। बस करना क्या है, हमें अपने हौसलों को, हमें अपने इरादों को बुलंद रखना है। अगर हम ऐसा करते हैं तो हमसे दूर कुछ भी नहीं है, हम अपनी मंजिल को अवश्य प्राप्त कर लेंगे। तो समाप्त करते वीडियो, मिलते हैं बच्चों अपनी अगली वीडियो में। Thank you.